स्वागत है दोस्तों आपका इसके टेट बजर चैनल पे आई होप आप ठीक होंगे आज की वीडियो में हम करंट इमेंट्स की बात करेंगे अगर आपने चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर दीजिए इस वीडियो लेक्चर की पीडियोफ आपको डिस्क्रेप्शन बॉक्स में मिल जाएगी वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं करते हैं दोस्तों वीडियो स्टाट सबसे पहला कुस्टन है बाई विच इयर नासा हैस प्लान टू सेट अप आर्टीमिस दा फर्स्ट हुमन बेस्ट केम्प इन साउथ पॉल ओफ मून तो दोस्तों ये नासा ने कब तक प्लान किये इस मिशन के लिए फर्स्ट ओप्शन है 2022 सेकिंड है 2025 थर्ड है 2023 फूर्थ है 2024 दोस्तों जो फूर्थ ओप्शन है वो सही है 2024 नेक्स्ट विच फूटबॉल क्लब हैस साइन टू इयर कंट्रेक्ट विद उमीद सिंग दा इरान इंडियन ओरीजन्स फूटबॉलर तो दोस्तों कौन सी टीम ने इनके साथ दो साल के लिए कंट्रेक्ट साइन किया है फर्स्ट ओप्शन है महोन बगवान एसी इस्ट बंगाल एसी फूर्थ है पूने एसी तो दोस्तों जो थर्ड ओप्शन है वो सही है इस्ट बंगाल एसी ने इनके साथ दो साल के लिए कंट्रेक्ट साइन किया है विच स्टेट गोवर्मेंट डिपलॉइ कोब नाइंटीन मोनीटरिंग सिस्टम एप तो दोस्तों यह एप किस स्टेट ने डवल्प की है फर्स्ट ओप्शन है तमिन नाडू, सेकेंड है पंजाब, थर्ड है उत्रप्रदेश, फौर्थ है तेलन गाना तो दोस्तों जो फौर्थ ओप्शन है वो सही है तेलन गाना ने यह एप डवल्प की है नेक्स्ट है विच पेमेंट बैंक जोईन हैंड विद बारती एकसा टू ओफर कोवर्ड नाइन्टी इंशुरेंस प्लान तो दोस्तों कोवर्ड नाइन्टी इंशुरेंस प्लान के लिए बारती एकसा के साथ कौन सी और कंपनी ने जोईन किया है फर्स्ट है दोस्तो एटल पेमेंट बैंक, सेकेंड है पेटियम पेमेंट बैंक, थर्ड है फोन पेमेंट बैंक, फूर्थ है नन ओफ दीज दोस्तो जो फर्स्ट अप्शन है वो सही है एटल पेमेंट बैंक ने बारती एकसा के साथ जोईन किया है एटल पेमेंट बेंक की बात करें तो इसकी स्तापना 2017 में हुई है इसका हेड़कॉर्टर न्यू डेली है इसके चेर्मेन सुनील बारती मित्तल है बारती एक्सा की बात करें इसका स्तापना 2008 में हुई है हेड़कॉर्टर मुंबई महाराष्टरा में है इसके CEO और MD संजीव स्रीनवासन है नेक्स्ट है दोस्तो हूँ appointed as chairman of NASCOM तो NASCOM के chairman कोन है फर्स्ट option है रेका मैनन सेकिंड है UB Parveen Roy थर्ड है देवजानी गोश फूर्थ है केशफ मुरूगेश तो दोस्तो जो second option है वो सही है UB Parveen Roy और vice chairman दोस्तो कोन है NASCOM के तो वो है रेका मैनन नेक्स्ट है दोस्तो who named as brand investor by PepsiCo PepsiCo का brand investor कोन है फर्स्ट option है विराट कोली सेकिंड है यूरा सिंग थर्ड है हर्मन प्रीक और फूर्थ है सिफाली वर्मा तो दोस्तो जो फूर्थ option है सही है सिफाली वर्मा PepsiCo के brand investor है नेक्स्ट है विच और्गनाजेशन ड्वल्प स्पर्सनल सैनिटाइजेशन एंड फुल फेस मास्क कोविड नाइंटीन तो दोस्तो ये किसने और गज़ेशन ने ड्वल्प किया है फर्स्ट ओप्शन है इसरो सेकिंड ड्याइडियो फर्ड आएटी डेली फूर्थ आएटी बोंबी तो दोस्तो जो सेकिंड ओप्शन है डियाडियो ने ये ओर्गनाजेशन ने ड्वल्प किये है नेक्स्ट वर्ल्ड हैल्थ डे कब बनाए जाते दोस्तो फर्स्ट आप्शिन है चार एपरःल सेकेंड है पांच एपरःल थर्ड है छे एपरःल फोर्थ है दोस्तो 7 एपरःल तो दोस्तो 7 एपरःल को World Health Day बनाया जाता है इसलिए हमारा फोर्थ आप्शिन कुरेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट है state UT government announce 5T plan to control the spread of coronavirus तो दोस्तो कौन सी state UT ने 5T plan announce किया है coronavirus को फैलने से बचने के लिए फर्स्ट ओप्षिन है दोस्तो तमिलाडू, सैकिंड है पंजाब, थर्ड है डेली फूर्थ है तेल इनगाना दोस्तो जो थर्ड ओप्षिन है वो सही है डेली ने ये 5T plan launch किया है 5T दोस्तो है क्या ये है 5T दोस्तो जो है test pressing, treatment और tracking and monitoring दोस्तो और teamwork ठीक है दोस्तो तो ये 5T थे और next बात करें दोस्तो वहांके गवर्नर की दिली के तो है अनिल बैजाल next है दोस्तो question theme of world health day health day की दोस्तो theme कौन सी है इसकी theme है दोस्तो first option है working together for health second है save lives third है sport nurses and midwives fourth है दोस्तो good health adds life to years third option है दोस्तो जो सही है वो world health day की theme है sport nurses and midwives ओके दोस्तो धेंक्यू अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर दीजिए वीडियो को like share जरूर करिएगा thank you